तीनों भवन में सारो, बीती राग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिव का, नमः त्रियोगी संहार के, नमः त्रियोगी संहार के, नमः त्रियोगी संहार के। प्रथम ढाल में पंच परावर्तन और संसारिक दुखों का वर्णन चल रहा है कि कैसे कैसे कष्ट, दुख, संकट, आपत्तियां, पीड़ाएं जीव को झेलना पड़ती हैं, किन कारणों से आ रही हैं और किन उपायों उपायों के करने से वे जाएंगी। अब मैं आगे का श्लोक पढ़ रहा हूं। स्थावर की पर्याय तक तो पहुंच गया, अब ये देखना है कि वह जीव ऐसे कौन से निमित्तों को पाता है कि वो त्रस पर्याय में पहुंच रहा है। जल एक इंद्रिय जीव है, स्पर्श इंद्रिय उसके पास खाली। अब वह जीव ऐसा कौन सा पुण्य कार्य करेगा कि जिसके कारण से वो स्थावर की पर्याय से तिस पर्याय में जाएगा। यह विषय जानने के योग्य है। जब संत विहार कर रहे हों, मार्ग में वर्षा आ जाए, उनके शरीर से जब पानी का स्पर्श होता है तो उस समय उन परमाणुओं के अंदर परिवर्तन, जीवों के अंदर भावों में परिवर्तन होता है तब। या पानी से जब हम अभिषेक करते हैं, अभिषेक तो हम पंचाभिषेक भी कर सकते हैं, निषेध नहीं है, लेकिन जब क्योंकि चर्चा पानी की है, मुख्यतः पानी की है, इसलिए पानी ले रहा हूं नाम। पानी का निषेध नहीं है कहीं, और ना किसी पंचाभिषेक का भी निषेध है। जो करते हैं तो समझना कि कहीं वो किसी परंपरा के हठाग्रह से बंधे हुए लोग हैं, उनकी आस्था परमात्मा पर नहीं है, जिनवाणी पर नहीं है, उनकी आस्था व्यक्तिगत मान्यता पर है। जब पानी चाहे वो जलाशय का हो, चाहे कुएं का हो, चाहे ट्यूबवेल का हो, आपके मन में प्रश्न होगा कि ट्यूबवेल के पानी से हो सकता अभिषेक, क्यों नहीं हो सकता? पहले जलाशय होते थे, बावड़ियां होती थी, उनसे पानी लाते थे तो उनमें त्रसजीव हमें दिख जाते थे, इसलिए उस जल को हम छान करके वो जीव जीवाणी वहीं डाल के आते थे कि हम जीव को जीव से पृथक ना करें। कुएं तो बाद में आए। राजा महाराजाओं ने पथिक को प्यास बुझाने के लिए, पानी की व्यवस्था के लिए किनारे किनारे कुएं खोदे थे, रस्सी और बाल्टी और पानी पीने के साधन दिए थे। और राजगृहों में बावड़ियां हुआ करती थी जिसमें रानियां वगैरह सब जाया करती थी, या मंदिरों के पास बावड़ियों का निर्माण होता था। चूंकि खुली होती थी, दिखता था, खुले पानी में त्रसजीवों की उत्पत्ति होती है, झरने के पानी में नहीं होती। या नीचे जो पृथ्वी के तल में पानी बह रहा है झरने का, जहां हवा का सहयोग नहीं है, वहां भी उत्पत्ति का सवाल नहीं है। इसलिए ट्यूबवेल का पानी हो, आप फिर संशय करेंगे कि महाराज उसमें चमड़े का वाशर लगा। जब प्रारंभ कभी हुआ होगा, साधन नहीं होंगे तो उसकी योग्यता को देख के लगाया होगा, लेकिन आज विज्ञान के माध्यम से उससे भी श्रेष्ठ वस्तुएं हमारे सामने हैं, अब उनको लगा रहे हैं। और जो लोग ये कथन करते हैं कि ट्यूबवेल का पानी पीना खून पीने के बराबर है, तो उससे बड़ी अज्ञानता और कुछ भी नहीं हो सकती। इसलिए कि सारे घरों में वही पानी पीते हैं, तो इसका मतलब कि क्या आपके माता पिता वही पी के पैदा हो रहे हैं, या अज्ञानता का प्रदर्शन है और कुछ नहीं है, या हठाग्रह दुराग्रह है, खैर उससे मतलब भी नहीं मुझे। तो हम उस पानी से जब भगवान का अभिषेक करते हैं, मेरा मुख्य उद्देश्य है कि वो जीव है और वह जीव जब पानी तीर्थंकर की प्रतिमा का या संत के पाद प्रक्षालन का संयोग पाता है, समझ रहे हैं ना, या मुनिराज जब वृक्षों के नीचे बैठते हैं और जब पानी बरसता है, बूंद बूंद पानी टपकता है और काया पे ठहरता है, और जब वही पानी वहां उसके परिणामों की जब निर्मलता होती है तो वही प्राणी फिर तस्प्राय की ओर चलता है। खाली पानी कहने से समाधान नहीं है। क्षीर समुद्र के पानी का जब प्रावधान आता है तो जो नारियल है जिसमें पानी भरा है, उस पानी बात नहीं प्लीज, उस पानी का स्वाद क्षीर सागर के जल के समान है। इसलिए आज भी मंदिरों में नारियल के पानी से अभिषेक होता है, उसमें तरजीव नहीं, वो प्राशों के भी अंतर्मुहूर्त उपरांत काम का नहीं। जैसे कोई भी फल या पानी झरने का लाके अंतर्मुहूर्त उपरांत उसमें जीव उत्पत्ति होगी। तड़ित पानी में भी जीव नहीं, पानी की बहुत सारी, झरने के पानी में नहीं, जो पानी ठहरा हुआ है वो पानी जीवाणु डालने के लायक है। तो ऐसी परिस्थिति में परमात्मा का, प्रतिमा का, संत का सहयोग पा करके पानी के परिणामों में जब निर्मलता आती है तो उसकी पर्याय स्थावर की पर्याय से जलजीव निकलता है, त्रस की पर्याय में पहुंच जाता है। उनको बोल दो दरवाजे खोले, है ना? आ रहा समझ में? एक इंद्रिय जीव के अंदर भी प्राण है, उसके भी परिणाम होते हैं, लेकिन वे शब्दात्मक नहीं है, अनुभवात्मक है। तो अनुभव तो कर ही रहा। मैंने एक दिन आपसे कहा था कि जब कोई वृक्ष कटता है और जब लकड़ी चीरी जाती है तो उसकी लेशाएं उसके अंदर अंदर दिखती हैं, लाइनों की लाइन ऐसे बनी हुई अलग अलग। तो लेशा वही तो है, आत्मा के परिणामों को ही लेशा कहते हैं, जो आत्मा को पुण्य पाप के रूप में लिप, लीप देती है, पोत देती है, पकड़ लेती है, उसका नाम लेशता।
आ रहा ना समझ? तो इसी प्रकार पानी जब ठहरता है तो वो पानी संत का संयोग पाके, अरिहंत का संयोग पाके, है ना, जब अभिषेक करेंगे तो होगा। कुछ लोग तो कहते हैं कि अभिषेक ही मत करो परमात्मा का, बालक का अभिषेक है, पागल हो तुम लोग। अरे ज्ञान का भी अभिषेक होता है, ज्ञान का भी। जब हम शिखर जी की माटी को पूज लेते हैं तो जल को, भगवान की प्रतिमा को क्यों नहीं पूजेंगे हम? समान है। और पूजा में तो सबसे पहले पानी को ही रखा है, सबसे पहले पानी को रखा है। किसी भी धर्म को ले लो आप, सिर्फ पानी, कितनी बड़ी बात है। कोई भी धर्म ले लें विश्व का, सबसे पहले जल का उपयोग होता है। चाहे ईसाइयत हो, चाहे मुस्लिम संप्रदाय हो, चाहे सिख संप्रदाय हो, चाहे वैदिक परंपरा के लोग हों, चाहे हिंदू परंपरा के लोग हों, चाहे जैन परंपरा के हों, चाहे बौद्ध परंपरा के हो, पानी के बिना कोई जी नहीं सकता। और पानी के बिना पूजा प्रारंभ। अब प्रश्न ये कि क्यों पानी को लिया? क्योंकि पानी का कोई आकार ही नहीं है। सबसे बड़ी विशेषता, पानी का कोई भी आकार नहीं है। पानी को अगर आपने प्याले में रख दिया तो प्याले का आकार का है, प्लेट में रखा तो प्लेट के आकार का है, गिलास में डाल दिया तो गिलास के आकार का है, और धरती पर फेंक दिया तो भारत का नक्शा बन गया। कोई आकार ही नहीं है। और पानी का कोई रंग नहीं है, आत्मा का भी कोई रंग नहीं है। और एक बात है, पानी की तीन गति है, तीन रूप है। फ्रिज में रख दो बर्फ बन जाएगा, तो किसी खोपड़ी में मार दो खून निकल जाएगा। पानी तो है ही, है कि नहीं? और उसी पानी को गर्म कर दो तो भाप बन जाएगा, और फ्रिज के बाहर निकाल दो तो फिर तरल हो जाएगा। कितनी बड़ी उपयोगिता है। और पानी की एक विशेषता है कि पानी जब भी बहता है तो पास में आने वाले गड्ढों को पहले भरता है, फिर आगे जाता है। तुम तो कमा के लाते तो सीधे घर में आते, कौन दो पैसे का दान देने जाते हो? और एक बात है, पानी का और अग्नि का अभाव अगर कर दें तो कोई भी जीव जी ही नहीं सकता। और पंचम काल में इन्हीं का अभाव होना है, इसलिए एक हाथ के पुतले का आकार मिलेगा जब मनुष्य को, तो मनुष्य मनुष्य को मार के खाने जाएगा, क्योंकि अग्नि का लोप हो गया, सूर्य का लोप हो गया, पानी का लोप हो रहा है।
है व्यवस्था है, काल का परिवर्तन है। तो जब स्थावर जीव, चाहे वो पृथ्वी का हो, जब विचरण होता तब की बात है, चाहे वायु कायिक हो, समोसरण में जब हवाएं जाती हैं, टकराती हैं, वो हवाएं पवित्र हो जाती हैं, उनके परिणाम बिगड़ सुधर जाते हैं, बिगड़े हुए परिणाम, तो उनकी पर्याय बदलने लगती हैं। अग्नि का एक जीव जब हवन की अग्नि बन जाती है, आरती की अग्नि बन जाती है, या किसी संत का जब समाधि मरण होता तो अग्नि जब वो जलती है तो अग्नि के परमाणु पवित्र हो जाते हैं। या जब वो वनस्पति का जीव होता है और जब वही संत को जलाने के काम में आ जाता है, चिता अग्नि पर आरती में आ जाता है, ईंधन बन के भी आ जाता है, हवन में भी आ जाता है। इसलिए वहां परिणामों की निर्मलता होना प्रारंभ होती है। वही परिणामों की निर्मलता एक इंद्रिय की पर्याय से अब उसे कहां ले आया? दस पर्याय में। एक व्यक्ति भले अनपढ़ हो, अज्ञानी हो, अगर संत की सन्नति में दूर ही बैठा है तो परिणामों की निर्मलता बन जाएगी। एक कुत्ता मरण के सम्मुख हो और अगर उसे कोई नमो कर्म सुना दे, भले ना जानता हो, प्राकृत का भाषा ना हो, संस्कृत का भाषा की भाषा का ज्ञाता ना हो, है ना, का ज्ञाता ना हो, तो भी वो शब्द के संस्कार, श्रवण के संस्कार उसकी आत्मा में परिवर्तन करेंगे। और इसका सबसे बड़ा प्रमाण है, एक कुत्ता कुत्ता मरण के सम्मुख था और जैसे सीमंदर के जीवंदर के ने उस कुत्ते को मंत्र सुनाया, पारस कुमार ने जैसे नाग नागिन को मंत्र सुनाया, हुआ ना पार। आदिनाथ के समय कबूतर को मंत्र सुनाया गया। घर में आग लगी थी, कबूतर का जोड़ा बैठा था, बचाया उनको, बाहर लाए। कितने उदाहरण। मेरा प्रवचन चल रहा था छिंदवाड़ा में, मुनि बने मुझे तीसरा महीना शुरू हुआ था, चौथा महीना। एक छिपकली गिरी, कंधे पर आई, ऐसे चल के सामने आई, यूं करके मुंह करके बैठ गई। पूरा प्रवचन सुना और जैसे ही मैंने प्रवचन का अंत किया तो वो अपने प्राण को त्याग और बिल्कुल यूं करके प्रवचन करके सुना उसने पूरा। सामने समाधि हुई मेरी टेबल पर। किसको कौन सा निमित्त मिल जाए, किसको कौन सी पूजा से, किसको कभी अभिषेक से, कभी स्वाध्याय से, कब परिणाम की निर्मलता प्राप्त हो जाए, वो पार हो जाए।
मैंने तो ऐसी व्यक्ति को देखा है जो चरणों में आके रो रहा है और कह रहा है कि महाराज दिवाला निकल गया मेरा, क्या हुआ महाराज, ऐसा ऐसा हो गया। जा गुलालवाड़ी मंदिर में दूध से अभिषेक कर ले, तेरा भला हो जाए। उसने एक महीने अभिषेक किया, सारा कर्जा उतर गया। है श्रद्धा भक्ति तो हो, तुम क्या परमात्मा पे विश्वास हो और श्रद्धा और प्रेम करोगे जब अपनी पत्नी पे ही तुम्हें विश्वास नहीं है। सब तो ताले लगा के रखे घरों में, हर चीज में सबके अपने अपने लॉकर हैं, सबके अपने अपने ड्रॉज हैं, सब में लॉक लगे। पत्नी कहीं पति के सामने थोड़ी पेटी खोलती बैठी तो यहाँ पे सब जिनके पति उनसे पूछो, कभी नहीं खोलेंगे, जब पति बाहर जाएगा तभी खोल के बैठेंगे, है ना। इसका मतलब कि वो श्रद्धा, वो प्रेम ही नहीं आना अभी तक। तो परमात्मा में कैसा है, पंथ में थोड़ा सम्मान मिल जाएगा उनको, घर में चलती नहीं तो समाज में चला लो। ये है, ये परिवर्तन है। कौन सी प्रयास से? स्थावर की काय से ऑटोमेटिक नहीं हो रहा है। उन्हें ऐसे निमित्त मिलते हैं, उस निमित्त के माध्यम से उनके परिणामों के अंदर। तो निमित्त निमित्त तो कुछ करता नहीं है। लोग तो टीवी पे आते हैं बड़े बड़े विद्वान, इधर तो कहते कि निमित्त कुछ करता नहीं है, खुद टीवी पे पढ़ा रहे हैं, है ना, खुद टीवी पर पढ़ा रहे हैं। अरे निमित्त के बिना तो उपादान जागृत ही नहीं होता, और उपादान के बिना निमित्त भी निमित्त नहीं कहलाता। कार्य और कारण की व्यवस्था है, बिना कारण के कार्य नहीं होता, और कार्य के बिना कार्य कारण नहीं कहलाता। ये दोनों का संबंध है। तो कोई ना कोई निमित्त किसी ना किसी के लिए उद्धार का कारण बन जाता है। पढ़ू। कभु पंचेंद्री पशु भयो, कभु पंचेंद्री पशु भयो, कभु पंचेंद्री, अभी कहीं भूल हो रही मुझसे, पांचवा। कभु पंचेंद्री पशु भयो, मन बिन निपट अज्ञानी थयो, सियादिक सैनी है क्रूर, निवल पशुवती खाए भूर।
कभी वह पंचेंद्रिय तिर्यंच बन गया, निकला वहां से, त्रस पर्याय में आ गया, उसका ग्रेड बढ़ गया। संस्कार नहीं मिले, एक बात ध्यान से रखना, संस्कार नहीं मिले उसे, संस्पर्श मिले, स्पर्श मिले, उसे नहीं मालूम किसका है, लेकिन संतों की आभा, तीर्थंकर की आभा, उनका स्पर्श उस जीव को पार लगा गया। उदाहरण के तौर पर, भले हवा मेरी ना चली हो, अगर मैं तप रहा हूं, व्याकुल हूं और हवा निकलेगी तो मुझे खुशी तो होगी, शीतलता तो मिलेगी कि नहीं मिलेगी? बोलिए। मांगी नहीं है। हवा अपने जैसे शरीर से लगी, स्पर्श हुई तो एक आनंद तो आया। तो ऐसे ही वो बिलखते तड़पते पीड़ा में पड़े प्राणियों को जब कोई शुभ हवा मिल जाती है, शुभ संयोग मिल जाता है, तो वो त्रस पर्याय में आ जाता है। और त्रस का अर्थ होता है जो त्रस्त भी होता है, पस्त भी होता है, उनसे बचने के उपाय भी जानता है। वो कौन है? त्रस। अब वो दौड़ भी लगाएगा, बचने के भी उपाय खोजेगा, है ना, और उन कारणों को भी दूर करेगा। अब क्योंकि वो उसके पास एक इंद्रिय आ गई, रसना इंद्रिय, आवाज भी निकालेगा और वो आवाज उसी पर्याय का वो दूसरा जीव भी समझ जाएगा कि क्या करना है। इसका मतलब कि ज्ञान तो अब उसके अंदर भी है। वृक्षों में ज्ञान था, उसमें भी ज्ञान है। वृक्षों में अभिव्यक्ति का साधन नहीं था और अब अभिव्यक्ति का साधन हो गया। वैसे तो ज्ञान समझ रहे थे, बताया था ना छुई मुई का पेड़, जैसे ही पास में जाओ तो बंद, कुल्हाड़ी लेके इंसान जाए तो पेड़ सिकुड़ता है, और सींचने के लिए जाए तो प्रफुल्लित हो जाता है, और नारी अगर पेड़ को छू ले तो वहां फसलें ज्यादा आती हैं, फल ज्यादा आते हैं पेड़ में। जिन खेतों में नारियां काम करती हैं उन खेतों में फसल ज्यादा आती है, क्योंकि नारी के अंदर कोमलता होती है, आत्मीयता होती है, प्रेम होता है। पुरुष तो कठोर होता है। का बहु पंचेंद्रीय पशु भयो, पंचेंद्रीय तो हो गया, पशु की पर्याय में आ गया, लेकिन मन नहीं मिला, है ना। कभी रुकने का स्थान तो अच्छा मिल गया, लेकिन बिजली नहीं मिली उस मकान में। अब तुम एक दूसरे को देख भी नहीं सकते और समझ भी नहीं सकते, है ना। मकान तो मिल गया लेकिन बेकार है वो, दरवाजे ही नहीं है, देख नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। तो इतनी अच्छी पर्याय पंचेंद्रिय की मिली, पांचों इंद्रियां मिल गई, लेकिन उसके पास मन नहीं है। और मन उसे कहते, सोचने विचारने की शक्ति को मन कहते हैं। मन के सद्भाव में विवेक और अविवेक होता है। मन के सद्भाव में ज्ञानी और अज्ञानी होता है। मन के सद्भाव में मूर्ख और विद्वान होता है। ये मन का काम है। आप और आप कहते हैं कि हमारा मन ही नहीं लग रहा, कहीं ना कहीं तो लग रहा। ये बोलो कि यहां नहीं लग रहा, ये मत तो कि नहीं लग रहा, ये बोलो कि मेरे अनुकूल नहीं है इसलिए मन नहीं लग रहा। कई लोग कहते हैं महाराज हम माला फेरते हैं तो भूल जाते हैं। तो हमने कहा पैसे गिनते समय भूले नहीं भूले, क्यों वहां मन लग रहा है तेरा, माला में मन ही नहीं लग रहा। पैसा गिनते समय नहीं भूलते और थूक लगा के गिनते हैं तो भी याद है, और वहां तो मंदिर नहा धो के गए तो भी नहीं लग रहा, क्योंकि तुमने शरीर को तो नहलाया लेकिन मन को तो नहलाया ही नहीं, विचारों को भावों को नहलाया ही नहीं, तो लगेगा कहां से। समय हो गया। हे श्रुत देवता, श्रुत देवी, सरस्वती माँ, जिनवाणी माँ, श्रवण में, पठन पाठन में, स्वाध्याय में अन्यथा सोचा हो, मन भटका हो तो हमें क्षमा करना।